वाट्सप गाइज वेलकम तो आवर यूट्यूब चैनल आज हम आपके साथ एक ऐसा डाइट पैन शेयर करने जा रहे हैं जिसके इस्तिमाल से आप विदिन 30 देज तक अपना वेड गेन कर सकते हैं यह डाइट पैन उन लोगों के लिए बहुत जादा हेलपफुल होगा जो अंडर वेट हैं जिनका वेट 40-50 kg तक है और वेट विदिन फ्यू डेज गेन करना चाहते हैं इस डाइट पैन में हमने कितने मील्स कंजूम करने हैं कौन-कौन से मील्स कंजूम करने हैं हर मील्स के मैक्रों क्या हैं इसके बारे में पर डैल बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है और आपने मेरा चैनल फितग सब्सक्राइब नहीं किया थो सब्सक्राइब बल आईकन पे चैनल क्लिक कर लिए साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताके आपको मेरी हर आने वली निए वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें So guys, let's start our topic Friends, normally हम एक दिन में 3 मिल्स कंस्यूम करते हैं Breakfast, Lunch, Dinner So, इस डाइट प्लैन में आपको एडिशनल 3 मिल्स एट करने होंगे So, मतलब हमें total 6 मिल्स एक दिन में एक दिन में कंस्यूम करने होंगे ताके हम अपना वेट गेन कर सकें Extra calories हमें लेनी होंगी इसमें So, बात करते हैं मिल नमबर वन की जो आपका breakfast meal होगा इसमें आपको लेनी होंगी 2 large size चपाती जिनका वेट होगा 200 gram इसके साथ आपको एड़ करने है 2 tablespoon clarified butter जिसे डेसी की बोलते हैं यह आपने दोनों चपाती पे लगा लेना है और इसके साथ आपको एड़ करने है 3 whole eggs fry it or omelette इसे आप fry कर लेएं omelette बना लें It's up to you जैसे भी आप इसे पसंद करना चाहें आप उसे अपनी choice के हिसाब से बना करते हैं So friends बात करते हैं इसके मैक्रोज की So इस meal में आपको 33 grams protein मिलेगा 82 grams आपको इसमें काल्ज मिलेंगे और fat इसमें मिलेगा 42 grams So यह हो गए इस meal के मैक्रोज अब बात करते हैं Meal No.2 की जो आपको इस meal के दो यह तीन घंटे बाद लेना है Basically आपको इसमें भी meals consume करने हैं हर meal में दो से तीन घंटे का gap होना ज़रूरी है ताके आपना जो meal हैं इतने भी उसे आप अच्छे त्रीके से digest कर सके So meal No.2 basically it's a weight in a shake इसमें आपको add करना है 250 ml full cream milk इसके साथ आपको लेना है 2 large bananas जिनका weight 200 grams तक हो 200 grams से कम weight हो banana आपका तो आप इसमें 3 भी add कर सकते हैं total weight आपको 200 grams तक लेना है इसके साथ आपको add करना है 2 tablespoon peanut butter peanut butter is so healthy butter to gain weight इसके साथ आपको add करना है 1 oz almonds इसमें approximately 23 almonds होते हैं इसे कहते है 1 handful almonds साथ के हिसाथ से 20 भी हो सकते है 25 थी so 1 oz almonds आपको इस weight gainer shake में add करना है इसको आपने milk से पना के इसको आपने consume कर लेना है सो बात करते हैं आप इसके macros की आपको add करना है white rice boiled or cooked जैसे प्या पसंद करें 200 grams आपने ले लेने है after boiled or cooked 200 grams इसके साथ आपको add करना है chicken breast 150 gram ये भी आपको cooked chicken breast लेना है 150 gram साथ में आपने add करना है raita 250 gram so इस meal के macros की बात करते हैं तो इसमें आपको मिलेगा 45 gram protein 66 gram carbs and 6 gram आपको मिलेगा इसमें fat so ये हो गया आपका meal number 3 which is your lunch meal इस meal के दो या तीन गेंटे बाद आपको एक और meal add करना है उसमें आपको लेना है meal number 4 उसमें आपको fruit chart लेनी है 200 gram मतलब differeint fruits बनाना, apples, mangoes, जो भी season के हिसाब से fruits available है उसको आपने mix करके cutting करने के बाद mix करके 200 gram weight करके आपने वो ब्रेज़ंगे आपने ले लेनी है food chart इसके साथ आपको आड़ करने है two slices of whole wheat bread या आपको किसी बेट्शी बेकरी से मिल जाएगी, whole wheat bread and finally आपको इसमे आड़ करने है one tablespoon peanut butter peanut butter आपने slices में उसी तहां लगा लेना है जिसना हम jam slice पे लगाते हैं और इससे आपने two slices of whole wheat bread आपने consume कर लेना है with 200 grams of food chart so friends बात करते हैं इसके macros मी इसमें आपको मिलेगा 11 gram protein, 63 gram carbs, 12 gram fat so meal number 4 के macros होगे करने ही so friends बात करते हैं meal number 5 की which is your dinner meal इस meal में आपको लेने है french fries 200 gram french fries इसके साथ आप आपने add करनी है ketchup, two tablespoon maximum two tablespoon के हिसाब से जितनी ketchup बंती है इतनी आपने french fries पे डाल लेनी है इससे जादा अपना लें इसके साथ आपने add करना है chickpeas boil so fat जने आपने ले लेने है उसे boil करके measurement कर लेनी है 100 gram तक वो आपने consume कर लेनी है उस पे आपने taste according salt and paper add कर सकते हैं जितना भी आपको बसंद को so friends बात करते हैं meal number five के macros की इस meal में आपको मिलेगा 14 gram protein 92 grams carbs and 12 gram आपको मिलेगा इसमें fat so ये था आपका dinner meal अब बात करते है meal number six की meal number six basically वही same meal है जो अमने meal number two लिया था weight gainer shake इसमें में लिया था 250 ml full cream meal two large bananas 200 grams weight two tablespoon peanut butter one horse almonds so macros की बात करें तो 24 gram protein 73 gram carbs 38 gram fat which is unsaturated fat maximum इसमें maximum unsaturated fat है which is healthy fat जो आपके लिए बहुत जादा healthy है so ये वही meal जो हमने meal number two consume किया था इसके macros हो गए अब हम बात करते हैं total macros की के हमें इस meal में कितने macros मिले total six meals को जब हम add करें तो इसमें हमें मिलते हैं 151 grams protein 449 grams carbs 148 grams fat so friends it's a high amount carbs ये amount कफी high है and carbs and fat basically weight gaining में बहुत अगर healthy होते हैं so friends अब बात करते हैं water per day की के हमें एक दिन में कितना water लेना है so इसका एक rough idea ले लें आपको एक दिन में 100 rows water लाजमी पीना चाहिए पीना है इस meal के साथ जो three liters बनता है मतलब अगर आपको divide करें six meals पे तो हर meal के साथ आपको half liter water लेना है ये must है अगर आप weight gain करना चाहते हैं तो meal के साथ water intake must है summer season में तो और जादा required है तो इसके साथ आपने एक और चीज़ एड़ करनी है multi vitamins and minerals yes, multi vitamins and minerals की आपने एक tablet एड़ करनी है ये आपने लाजमी एड़ करनी है देखो ये आप अच्छे medical store से आपको मिल जाएगी इसका ये benefit होगा कि आपने जो six meals high calories meal आपने consume किये वो आपको digest होना आपके लिए काफी आसान हो जाएगा आप उन meals को easily digest कर पाएंगे अगर आप multi vitamins and minerals की एक tablet add नहीं करते तो आपके लिए may be difficulties हो कि आप उसे अच्छे तीके से digest ना कर पाएंगे because अगर आपका absorption rate ठीक नहीं है तो आपको जो आप मेल्स आप में add यह हैं अगर फुली तोर पे absorb नहीं होंगे आपके body में तो आपका weight properly gain नहीं हो सके का So friends, इस चीज़ को अपने पने mind में रखना है Hope you like the video Thanks for watching, take care